आज इस वीडियो में जानेंगे अमाशय, इंग्लिश में कहते हैं स्टमक। अमाशय को अमाशय न कह करके हम पेट भी कह सकते हैं, उदर गुहा भी, कोख भी और मैदा भी। तो चलिए बारीकी से समझते हैं। याद रखिएगा, अमाशय हमारे शरीर के बाईं ओर भाग में उपस्थित होती है, ठीक है। अमाशय ग्रास नली और छोटी आंत के बीच में स्थित होती है। अमाशय जो होता है वो यू आकार का थैलीनुमा संरचना होती है। अमाशय 25 सेंटीमीटर लंबी और इसका जो चौड़ाई होता है भोजन के अनुसार घटती बढ़ती रहती है, ठीक है। मतलब भोजन अगर कम खाइएगा तो चौड़ाई कम होगा और भोजन ज़्यादा खाइएगा तो चौड़ाई बढ़ जाएगा। आगे देखिए, अमाशय के दीवार में अनेक ग्रंथियां पाई जाती है। अमाशय का जो दीवार होता है उसमें बहुत सारे ग्रंथियां पाई जाती है, जिन्हें हम लोग जठर ग्रंथियां कहते हैं। नेक्स्ट, और याद रखिएगा, जठर ग्रंथियां से जठर रस निकलती है और जठर रस में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाई जाती है जो भोजन पचाने का काम करती है, ठीक है। और जठर रस में ना हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ साथ याद रखिएगा रेनिन और पेप्सिन नाम के दो एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक है। अब आपको तो पता ही होगा कि खाया हुआ भोजन कहाँ जमा होता है, अमाशय में। अमाशय यानी पेट में जाकर जमा होती है, ठीक है। अमाशय में भोजन का आंशिक पाचन होता है और इसके बाद छोटी आंत में। कहने का मतलब यह है कि जब भी हम भोजन खाते हैं वो पेट में जाता है और पेट में भी थोड़ा थोड़ा पाचन होता है, याद रखिएगा। और इसके बाद कहाँ होता है, छोटी आंत में, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए, अमाशय में चला गया भोजन को ग्रास नली में जाने से रोकती है कार्डिया। कार्डिया क्या है, कपाट है। हम लोग भोजन करते हैं तो वो पेट में चला जाता है और पेट में कर भोजन अगर ग्रास नली में आता है तो उसको रोकने से कौन रोकता है, कार्डिया रोकता है। कार्डिया क्या है, कपाट है जो कि भोजन को ग्रास नली में जाने से रोकती है। अगर मान लीजिए आंत में चला गया भोजन है और वो अमाशय में आता है तो उसको जाने से रोकता कौन है, पाइलोरिक कपाट, ठीक है। और अमाशय के दीवार पर चार करोड़ जठर ग्रंथियां पाई जाती है। ये थी आज की जानकारी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।